कोई चीज कितने समय तक खड़ी रहती है या कोई चीज भौतिक स्थर पर कितनी अच्छी तरह से काम करती है यह बस ज्यामिती पर निर्भर करता है तो क्या किसी इमारत की ज्यामिती से फर्क पढ़ता है? बिलकुल पढ़ता है पेड़ पौधों और जानवरों और हर चीज के मामले में हम यह जानते हैं कि जिस महाल में वो रहते हैं वो बहुत महत्वपून होता है वरना उनका विकास नहीं होगा यही इंसान पर भी लागू देखिए अगर आप भौतिक दुनिया पर नज़र डालें तो वो चाहे आपका शरीर हो या गहास का एक तिनका या धर्ती या जो भी भौतिक ब्रह्मान पूरी तरह से जयामिती से संबंद रखता है है ना उदाहरन के लिए ये शायद तीन साल पहले की बात है मैं इशाय योग केंदर में टहल रहा था और आम तोर पर लोगों को लगता है कि इसकी वास्तुकला या बनावट अनोखी और सबसे अलग है तो मैं अलग-अलग चीजों को बारीकी से देखते वे टहल रहा था फिर मैंने एक जगे देखी जहां हर दिन बहुत सारे लोग आते हैं वहाँ एक पेड़ की डाल थी जो एक खास तरह से थी तो मैंने उसे देखकर कहा कृपया इस डाल को काट दीजे मैंने उन्हें वज़े नहीं बताई मैंने बस कहा कि इसे काट दे और चल दिया अगले दिन मैं विदेश यात्रा पर चला गया और लगभग डेड़ महीने आश्रम में नहीं था फिर दो या तीन हफते बाद उन्होंने बहुत शर्मिंदा होकर मुझे एक मेल भेजी कि सद्गुरु आपने हमसे पेड़ की डाल को काटने को कहा था पर हमने सोचा कि सद्गुरु किसी पेड़ की डाल को क्यूं काटना चाहेंगे जबकि मैं हमेशा कहता हूं कि आपको कोई चीज सिर्फ तभी काटनी चाहिए जब भी बिलकुल जरूरी हो तो हमने उसे नहीं काटा पर तेज आंधी और बारिश आई और वो डाल गिर गई सौभागे से लोग वहां नहीं थे अगर लोग होते तो उन्हें चोट लग सकती थी हमें बहुत दुख है, हम नहीं जानते थे कि आपने हमसे डाल काटने को क्यूं कहा था देखिए, कोई चीज कितने समय तक खड़ी रहती है या कोई चीज भौतिक स्तर पर कितनी अच्छी तरह से काम करती है ये बस ज्यामिती पर निर्भर करता है मेरा मतलब आपके शरीर से भी है आपके बैठने के तरीके से तैह होगा कि आपके शरीर के अलग-अलग अंग कितने समय तक चलेंगे आप कैसे खड़े होते हैं, कैसे चलते हैं आजकल रेस में दोडने वालों और दूसरों के लिए शरीर की अवस्था को ठीक करना एक बहुत बड़ा विग्यान बन गया है उनके पास मशीने हैं उनके पास स्कैन करने की मशीने हैं जो बताती हैं कि जब आप ऐसे खड़े होते हैं आपकी रीड कैसी रहती है, आपकी पसलियां कैसी रहती है ऐसे करते हैं तो आपका आमाशय कैसा होता है, लिवर कैसा होता है, ये सब क्योंकि अगर आप घलत तरीके से दोड़ेंगे तो खुद को नुकसान पहुचा देंगे खेल कूद में अब ये बड़े स्तर पर शामिल हो गया है लेकिन योग में ये हमेशा रहा है योग की पूरी पद्दती आपकी ज्यामिती को विशाल ब्रमांडिय ज्यामिती की सीध में लाने से सम्बंदित है ताकि आप कम से कम टकराव के साथ काम कर सकें अगर आप क्या यहां मेकैनिकल इंजिनियर मौजूद है अगर आप कहते हैं कि कोई मशीन बहुत अच्छी है तो आप दरसल ये कह रहे हैं कि इसकी ज्यामिती अच्छे से सीध में है ज्यामिती के तालमेल में ना होने का मतलब बहुत सारा टकराव है न तो ये आपके शरीर पर भी लागू होता है ये हर आकार और रूप पर लागू होता है ब्रह्मान में काम करने वाली हर चीज़ को ज्यामितिक रूप से तालमेल में होना होगा वरना वो गड़बड़ी पैदा करेगी तो क्या किसी इमारत की ज्यामिती से फर्क पड़ता है बिलकुल पड़ता है खासकर अगर आप थोड़े समवेदन शील हैं तो इसे बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा हर किसी पर इसका असर होता है जादा तर लोग ये नहीं समझ पाते वे अपने बारे में कुछ भी महसूस नहीं करते वे बस नतीज़ा जानते हैं वे सिर्फ इतना जानते हैं कि मुझे अच्छा नहीं लग रा वो ये नहीं जानते कि उन्हें अच्छा क्यों नहीं लग रा लोग उस पर गौर नहीं करते लेकिन आपके आसपास मौझूद आकरितियां और आकारों का असर पड़ता है क्योंकि आप खुद एक भौतिक आकार हैं और ये भौतिक आकार कैसा है, ये कैसा है, वो कैसा है इस सब का जियामिती की दृष्टी से कुछ असर होता है आप मेंसे बहुत से लोगों ने ये महसूस किया होगा खास कर लड़कियां, जब वे किसी इमारत में घुस्ती हैं तो शायद वे से जादा महसूस कर सकती है मुझे ये अच्छी नहीं लगी, बस यूँ ही ये हमेशा होता है, जब आदमी और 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 पत्नी घर खरीदने जाते हैं तो पती सारे कागजात देखता और कहता ये अच्छा है, ये ठीक है और कीमत भी वाजिब है, ये बहुत बढ़िया है वो अंदर जाती है और कहती है मुझे अच्छा नहीं लगा क्यों? मुझे अच्छा नहीं लगा, बस क्योंकि उसे अच्छा महसूस नहीं हो रहा है वो बस यही जानती है उसे वज़ा नहीं पता, उसे नहीं पता कि वो क्या आकार है जिसकी वज़ा से ऐसा हो रहा है लेकिन उससे पता है कि यहां अच्छा महसूस नहीं हो रहा तो आकरितियों और आकार का आप पर काफी असर होता है ये परियाप्त ध्यान देने से पता चलेगा आपको इस पर ध्यान देना चाहिए क्या आप दक्षिन भारत से हैं? तो आप केरल से आए हैं आपको दक्षिन भारतिये मंदिरों पर गौर करना चाहिए कि वे जामिती की दृष्टी से कितने सटीक हैं आप अपना लेजर से नापने वाला यंत्र लेकर आज जाईए और जाचिये आपको पता चलेगा कि वो सटीक है 90 डिगरी के कोन के ठीक होने का महत्व इस इमारत में वे ठीक नहीं है और आकरितियों और आकार का क्या फर्क पड़ता है जब उन्होंने प्राचीन मंदिरों का खास कर दक्षिन भारत में निर्मान किया तब उन्होंने इन बातों पर बहुत बारिकी से गौर किया उत्तर भारत के सभी मंदिर इंट के मंदिर हैं उन्हें खास तरह से बनाया गया है ऐसा लगता है कि वे सारे जल्दबाजी में खड़े किये गया है नहीं मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि उतरी इलाके ने कई आक्रमन जहले हैं और प्राचीन मंदिर नश्ट कर दिये गये थे फिर उन लोगों ने इन्हें जल्दबाजी में बनाया लेकिन दक्षिन में उन्होंने समय लगा कर उनको एक खास तरह से बनाया आपको किसी विश्वास की जरुवत नहीं आप महसूस कर सकते हैं बस वहाँ जाकर बैठिये आप महसूस करेंगे उस स्थान का आप पर एक खास असर हो रहा है हमें घरों को ऐसे ही बनाना चाहिए दफ्तरों को ऐसे ही बनाना चाहिए क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण है दिखिए पेड़ पौदों और जानवरों और हर चीज़ के मामले में हम ये जानते हैं कि जिस महाल में वो रहते हैं वो बहुत महत्वपूर्ण होता है वरना उनका विकास नहीं होगा यही इनसान पर भी लागू होता है अगर आप बस किसी भी तरह जीना और मर जाना चाहते हैं तो आप कहीं भी रह सकते हैं लेकिन अगर आप वाकई विक्सित होना चाहते हैं तो ये महत्वपूर्ण है कि आप किस तरह के स्थान में रहते हैं इसका एक पूरा विज्ञान है जिसे आम तोर पर अगम कहते हैं लोग सोचते हैं कि ये मंदिर बनाने का विज्ञान है ये मंदिर निर्मान के बारे में नहीं है इनसान के लिए सभी निवासस्थान वैसे ही बनाने होते थे बहुत सारे लोग अपने घरों के लिए इसका खर्च नहीं उठा पाते तो उन्होंने इसे सिर्फ मंदिरों में ही इस्तमाल किया क्योंकि इसके लिए बहुत लगन और साफधानी चाहिए तो इसकी एक वज़े यही है देखे आपको समझना चाहिए कि सिर्फ धक्षिन में यह निर्देश अब भी है उत्तर में यह खत्म हो चुका है धक्षिन में आज भी यह निर्देश है अगर आप मंदिर जाते हैं तो आपको प्रार्तना नहीं करनी है आपको किसी भगवान से विनिती नहीं करनी है आपको बस कुछ समय के लिए वहां बैटना है क्या उन्होंने आपको बताया है आपको वहां जरूर बैटना चाहिए लेकिन आज लोग ये कर रहे हैं कि वे बस अपने शरीर को फर्श से छू कर चले जाते हैं इसके पीछे ये सोच नहीं है वो स्थान बहुत ध्यान से बनाया गया है आपको वहां बैटना चाहिए और उसे अनुभव करना चाहिए और अपने सिस्टम को इसका लाब उठाने देना चाहिए योग की पूरी पदती बस यही है हट योग पूरी तरह से आपकी ज्यामिती को हमेशा ठीक करते रहने से संबंदित है कि अगर आप दुनिया से गुजरते हैं तो आप बड़ी सहजता से गुजरेंगे अगर आपकी ज्यामिती सही नहीं है तो आप देखेंगे कि हर कदम पर आप उलट जाएंगे तो आज भारत में वास्तुकला को देखें तो बस कुछ को छोड़ कर जिन नई इमारतों का निर्मान किया जा रहा है दुर्भागे से हमारे अंदर एक गंभीर मानसिक गुलामी है जो भी पश्चिमी देशों में किया जा रहा है हम भी वही कर रहे हैं बिना अपने मौसम को ध्यान में रखे बिना यहां के तापमान और हर चीज का ख्याल किये बस यूँ ही यहां तक कि हमारा पहनावा भी जादातर वैसा है अगर आप IIT से पढ़कर निकलते हैं तो शायद आप में से जादातर सूट पहनेंगे कोट के साथ और अपने गले में एक फंदा 40 डिगरी तापमान में कोट कैसे पहन सकते हैं मैं किसी महत्वपून CEO से मुलाकात कर रहा था और मैंने उनसे कहा देखिए आपकी बोर्ड मीटिंग में कई कमपनियों में जरूरी है कि वे कोट और टाई पहने हुए हो मैंने कहा CEO का मतलब है कि लोग उससे उमीद करते हैं कि वो सबसे समझदारी का काम करेगा नई हमें समझना चाहिए कि एक बड़ी कमपनी का मतलब है कि लोगों ने अपना पैसा अपनी बचत अपनी महनत की कमाई किसी को सौंप दी है और उमीद करते हैं कि ये आदमी सबसे समझदारी की चीज़ करेगा लेकिन ये इनसान 40 डिगरी तापमान में टाई के साथ एक मोटा कोट पहनता है मैं इस इनसान से समझदारी की उमीद नहीं करता तो वास्टुकला का समझद बस इमारतों से नहीं है जिस तरह से हम बैठते और खड़े होते हैं फरनीचर यहां तक यह हमारा पहनावा एक तरह से वास्टुकला है हम इसे तरह-तरे के नामों से बुला सकते हैं डिजाइन या फैशन कह सकते हैं लेकिन ये दरसल रूप और आकार के बारे में, ये बहुत-बहुत महत्वपूर्ण है, यही समय है कि हम इसे फिर लाएं, क्योंकि पिछले करीब 50 सालों में, 1950 से, जब से IT शुरू हुआ है, हम सर्वाइवल मोड में हैं, इस देश के लोगों को किसी तरह से जीवित रखने की जी तोड़ कोशिश कर रहे हैं, अब हम खुशाली के एक ठीक ठाक स्तर पर आए हैं, हलाकि ये हर मनुश्य तक नहीं पहुँची है, पर बड़ी संक्या में, लोग ठीक ठाक जी रहे हैं, यही समय है, जब हम रहने के जादा उन्नत तरीके पर गौर करें, और ये हमेशा ज च्छत समतल है, मैं नहीं जानता कि बाहर से ये च्छत कैसी है, क्या ये एफ्रेम है, ये एक एफ्रेम है, तो अभी च्छत और गुरुत्वा कर्शन के बीच एक लड़ाई है, है या नहीं, हो सकता है कि आपको ये लड़ाई ना दिखे, लेकिन ये जारी है, यहां पर तन है, और एक दिन, किसी दिन, आपके विचार से कौन जीतेगा, ये धांचा या गुरुत्वा कर्शन, गुरुत्वा कर्शन जीत जाएगा, तो हमने ऐसे धांचे बनाए हैं, जिनके खड़े होने की वज़े, इस्तमाल में आई चीजों की मजबूती नहीं है, बलकि सिर्फ ज्यामिती की सटीकता है, तो ये गुरुत्वा कर्शन है, जो इसे थामे हुए है, गुरुत्वा कर्शन इसे नीचे नहीं गिरा रहा है, आपको आकर इन मारतों को देखना चाहिए, ये अनोकी और शांदार है, हमारी बनाई हुई ये एक चीज है, जिसका मुझे बहुत इनका डिजाइन ऐसा है, जो कम से कम तीन से पांच हजार साल तक खड़ा रहेगा, क्योंकि इसमें समय के साथ खराब होने वाली कोई चीज नहीं है, इसमें कोई स्टील, कोई सिमेंट, कोई कॉंकरिट नहीं है, ये बस पकाई हुई इंटे हैं, देखिए अगर आप पा भी जाते हैं, या जो भी सबसे प्राचीन सब्वेता, तो आपको वहां क्या मिलता है, सिर्फ पकाई हुई चिकनी मिट्टी ही कायम रही है, पकाई हुई चिकनी मिट्टी और बस चूना ही, चीजों को वहीं उपर थामे हुए है, ये पदार्थ की मजबूती से नहीं ह ये ज्यामिती की सटीकता से हुआ है, ये इलाका भुकम की दृष्टी से समवेधन शील है, तो हमने इसे रेत की परत पर बनाया है, तो ये छोटे मोटे जटके सह सकता है, मान लिजे एक बहुत बड़ा भुकम पाता है, जो जमीन को चीर देगा, सिर्फ तभी ये गिरेग वरना ये नहीं गिरेगा